Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए एक नया एक्सपीरियंस वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज ये एक्सपीरियंस वीडियो हमारा 32 है और आज इसकी वीडियो में आपको कुछ मिलेगा नया सीखने को। जी हाँ दोस्तों, ग्रुप सी और हावड़ा वालों के लिए भी बहुत अच्छा चीज़ है बताने वाला हूँ मैं, क्योंकि उनको जो है अभी ज़्यादा समय मिलने वाला है, तो वो जो काम को करने की जो स्पीड है वो उसको आप बरकरार रखिए, लेकिन आपको ज़्यादा हड़बड़ी जो कहते हैं ना, बहुत तेज़ी से काम करते हैं हम नर्वस होके कि टाइम कम है मैनेजमेंट, तो उसकी जो जैसे जो गलतियां हो रही हैं वो आपको नहीं करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए अच्छी खबर ये है कि ग्रुप सी में जितने भी लोग हैं उनको ये अच्छा चीज़ है कि जो पहले वाले ग्रुप से हैं उनके एक्सपीरियंस से आपको सीखने के मिल रहा है कि जो गलतियाँ वहाँ पर हुई वो चीज़ आप ना दोहराए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आरपीएफ से संबंधित जितना भी वीडियो है एक्सपीरियंस का वो हम सब कुछ यहाँ पे अपलोड करने वाले हैं। साथ ही दोस्तों स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे आपको जब भी कोई नया सरकारी फॉर्म आता है उसका रिजल्ट से लेके उसके फाइनल रिजल्ट तक हम जो है सब कुछ आपको जो है cut to cut smart news channel पर अपलोड करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा दोस्तों कि डॉक्यूमेंट से। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं हमेशा यही बात बताता हूँ कि आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लेके जाना है, और एक बार फिर से आज मैं बता देता हूँ आपको शॉर्ट में। आपका एडमिट कार्ड आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़ है आपका टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट। जी हाँ दोस्तों, आपके पास दसवीं और बारहवीं का मार्कशीट होना बहुत ज़रूरी है। तीसरी चीज़ हो जाएगी आपकी आईडी प्रूफ, यानी कि आईडी प्रूफ में भी दो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो बहुत बेहतर है, वो नहीं तो आपके पास वोटिंग कार्ड होनी चाहिए, यानी कि जो आप इलेक्शन का वोटिंग कार्ड होता है वो, या फिर आपके पास डीवी यानी ड्राइविंग लाइसेंस भी अगर आपके पास होगा डीएल तो भी आपके पास चल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ड्राइविंग लाइसेंस भी होगा तो भी आपका चल जाएगा, यानी तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ आपके पास होना अनिवार्य है। तो ये हो गया आपका आईडी प्रूफ की बात। अब नंबर चार पे आ जाते हैं हम जाति प्रमाण पत्र में। जी हाँ दोस्तों, इसमें काफ़ी लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं लगातार हर वीडियो में कि सर कास्ट सर्टिफिकेट हमारा स्टेट गवर्नमेंट का है, कोई दिक्कत तो नहीं? जी नहीं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ये कह रहा था कि आप जो है सेंट्रल फॉर्मेट के लिए अप्लाई कर दीजिए, आपके लिए बेहतर है कि आपको जब भी कोई जॉब का आप सेंट्रल के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का ही फॉर्मेट लगेगा। तो यहाँ पर भी आपको सेंट्रल का फॉर्मेट लगेगा, बट आपके स्टेट से कोई इसको इशू नहीं है, यानी कि आपको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, बट आपको जो है एक नोटिस दे देंगे कि आपको जो है बाद में जमा करना ही पड़ेगा। तो इसके लिए है कि अगर आपके पास समय है कि आपका एक डेढ़ महीना टाइम है तो आप ऑलरेडी अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि आपका समय रहते आपका वही बन जाएगा। तो ये चीज़ हो गई कास्ट सर्टिफिकेट को लेके। अब हमारा डॉक्यूमेंट्स का लेके पूरा काम क्लियर हो गया। आपको मैंने बताया था कि सभी डॉक्यूमेंट्स का आपको दो दो जेरोक्स लेना है, यानी दो बंच। जी हाँ, सभी चीज़ जो आईडी प्रूफ है उसका भी दो जेरोक्स, आपका जो पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, ये सब चीज़ें कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, एडमिट कार्ड का, इस सारी चीज़ों का आपको दो जेरोक्स लेना है, दो पासपोर्ट टाइप फोटो और अलग अलग करके बंच बनाना है, यानी कि एक बंच आपको वहाँ पे प्रेजेंट करना है और कौन से सीरीज़ में लगाना है वो भी मैंने आपको पहले ही बता दिया है दोस्तों। तो आपको उसी सीरीज़ में जो है लगाकर आपको एग्जामिनर को देना होगा। तो ये हो गया आपका फर्स्ट इंप्रेशन। जब ये हो जाएगा दोस्तों तो हम अब बात करते हैं कि ट्रेड टेस्ट के समय क्या हो रहा है। तो यहाँ तो आपको पता है कि कुछ इस प्रकार जो है डायग्राम आप देख रहे हैं, यहाँ की तरह आपको रो बना के बैठा दिया जाता है। अब लगभग 300-400 लोग स्टूडेंट लोग आ रहे हैं, यानी 300 कभी आते कभी 400 आ रहे हैं। इस हिसाब से जो स्टूडेंट्स कंटिन्यूसली आ रहे हैं, एक साथ इतने लोगों का सिलेक्शन तो होगा नहीं, आपको पता है ट्रेड, इसलिए क्या किया जा रहा है, बांटा जाता है। तो ये ग्रुप में बांट दिया जाता है बीस बीस ग्रुप में, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी के ग्रुप में आपको बांट दिया जाएगा। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, उसके बाद होगा आपको बैच में डिवाइड करेंगे, यानी कि बैच वन आपका twenty, batch two twenty, number of student की संख्या सेम रहेगी, बट यहाँ पे जो सीरीज़ है बदलते जाएगा, चार पाँच छः, और हर सीरीज यानी इसमें बीस स्टूडेंट रहेंगे। तो ये हो गया आपका स्टूडेंट ऑफ को कैसे बैठाया जाए, कैसे आपको बैच मिलेगी। उसके बाद होगा दोस्तों आपका फर्स्ट राउंड। तो फर्स्ट राउंड आपको पता है वो होता है ओरल। तो ओरल में आपको क्या होता है, सब्जियों के नाम पूछे जा रहे हैं आपसे, सारी सब्जियां टेबल पर रखी रहेंगी अलग अलग किस्म की। इस प्रकार टेबल होगा, आपको ऐसे खाना खाना करके रखा होगा, अलग अलग किस्म की सब्जियां होंगी। आपसे एक constable आपके साथ चलता रहेगा और आपसे सारी सब्जियों के नाम पूछेगा और वो अपने बुक में पेन से लेके लिख लेगा कि आपने कितनी सब्जियों के नाम सही बताया और कितनी सब्जियों के नाम गलत बताए। अब नंबर तीन पे आ जाते हैं कि और क्या होगा। ओरल में एक चीज़ और पूछी जाती है, वो होता है मसाले। जी हाँ, सेम इसी प्रकार आपको मसाले भी रखे होंगे। इसमें आपको खड़ा मसाला, पीसा मसाला दोनों हो सकता है दोस्तों। तो आप ये क्या कीजिए कि दोनों के दोनों मसाले जो है पढ़ के जाइएगा, तो आपको खड़ा मसाला और पीसा मसाला आपको पता होना चाहिए। और ये सब चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि ट्रेड टेस्ट का मतलब होता है वाटर कैरियर वाला जो, जो स्टूडेंट ने सेलेक्ट किया है, तो जो सेलेक्ट किया है उसमें आपको क्या क्या चीज़ें लगती हैं, रिक्वायरमेंट क्या होता है, क्योंकि आपको सब्जियाँ लगेंगे, सब्जी से ही आप बनाएंगे फूड्स वगैरह, तो मसाले तो लगेंगे ही हर चीज़ में। तो ये सब चीज़ों का नॉलेज है आपको तभी तो आप अच्छा खाना बना सकते हैं। इसलिए ये सब बेसिक चीज़ें जो है आपको ऑलरेडी पहले ही राउंड में पूछ ली जाती है। जब ये राउंड आप क्लियर कर लेते हैं तब आता है आपका सेकेंड राउंड, जो आजकल हो गया है बहुत ही रेयर, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट यानी कि पचास प्रतिशत स्टूडेंट जो है लगभग सिर्फ इसी में फेल हो जा रहे हैं दोस्तों। ये रोज़ का जो है हम परसेंटेज निकालते हैं कि इतने स्टूडेंट जो है फेल हो रहे हैं, तो ये दोस्तों परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपको फर्स्ट राउंड क्लियर करना होना चाहिए, क्योंकि आपको सत्तर से अस्सी प्रतिशत को कम से कम जो है फर्स्ट राउंड से क्लियर हो तब जाके जो है एक अच्छा बोलते हैं कंपटीशन बढ़ेगा। क्योंकि आधे से ज़्यादा स्टूडेंट जो टैलेंटेड हैं वो भी बेचारे सिर्फ और सिर्फ अच्छी नॉलेज या एक्सपीरियंस की वजह से नहीं जा पा रहे हैं कि उन्होंने इतना अच्छा जो है मसालों के नाम नहीं पढ़ गया, जबकि उनको खाना बनाने में वो एक्सपर्ट है या माहिर है। तो काफ़ी हमारे स्टूडेंट के साथ ऐसा हुआ है दिल्ली और कपूरथला में, तो इसलिए आपके साथ ऐसा ना हो, इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि आपको थोड़ा सा जो है स्टडी पे भी फोकस करना होगा, यानी कि मसालों के नाम, सब्जियों के नाम बहुत ज़्यादा नहीं है दोस्तों। अगर अस्सी अस्सी में मसाले आप पढ़ लेते हैं पूरे तो आप आसानी से जो है क्लियर कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका फर्स्ट राउंड की बातें। अब हम सेकेंड राउंड की बात करते हैं। तो अभी तक आपने देखा कपूरथला दिल्ली में क्या हो रहा था कि रोटी बनवाई जाती थी, आटा सानने के लिए दिया जाता था, सौ ग्राम आटा आपको दे दिया जाता था एक छोटी सी कटोरी में। उसके बाद आपको एक मिनट का समय मिल जाता था। उसके बाद कहते थे आप आटा को जो है इस तरह सानिए कि उससे रोटी बन जाए, यानी कि आपको गूंदने का कोई वो नहीं है, बस इस तरह सानिए कि उससे रोटी बन जाए। तो ये सब चीज़ें अब यहाँ नहीं हो रही है, अब आपको नई चीज़ें आ रही हैं। अब आ रहा है दोस्तों दाल बनवाया जा रहा है। तो दाल बनवाने के लिए आपको पता है कितना समय लगेगा? जी हाँ दोस्तों, आपके पास पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, यानी कि पंद्रह मिनट आपको मिलेंगे कि आपको जो है आपकी दाल बनानी है। तो दोस्तों दाल बनाने में क्या चीज़ें लगती हैं आपको, सबसे पहली चीज़ें वो ध्यान देना है। आपकी दाल कौन सी है पहले वो देख लीजिएगा, जल्दी पकेगी या नहीं पकेगी, कितना आप जो है गैस को फास्ट कर सकते हैं, भट्टी को तेज़ कर सकते हैं, और क्या क्या उसमें काट के डालना है। जैसे छोटा सा थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिएगा ताकि उसका उबाल ना आए कुकर में, या आप टमाटो डालते हैं आप टमाटर डालिए, जो चीज़ें आप दाल बनाने में प्रोसेस में होता है। क्योंकि हम दोस्तों एक्सपीरियंस वीडियो सिर्फ ये बता रहे हैं क्योंकि हमारे स्टूडेंट ने जो हमसे शेयर किया कि सर मैंने कैसे कैसे अपना जो है क्लियर किया। तो ये हो गया आपका फर्स्ट की दाल कैसे बनाई जाती है। तो मैं दाल के लिए भी एक स्पेशली जो है एक रेसिपी आपको बताऊंगा, बट अभी उसको नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। फिलहाल तो ये है कि आपको दाल बनवाई जा रही है, तो यानी कि दाल की प्रैक्टिस कर लीजिए दोस्तों। काफ़ी लोगों को जो ऑमलेट याद करके गए थे कि रोटी बनानी है, आटा सानना है, सब्जी काटनी है, सलाद काटना है, जी नहीं, अब कुछ नया आ रहा है दोस्तों। ट्रेड का मतलब होता है कि आपको खाने का पूरा नॉलेज होना चाहिए खाना बनाने का। तो यहाँ पे जो है आपका खाने का जो चेंजेस था, आइटम्स थी, वो बदलते जा रही है रोज़ का रोज़। इसलिए अब क्या हो गया, अब आपको दाल बनानी सीखनी होगी अच्छी तरीके से। दाल कैसे बनाई जाती है, मसालेदार बनाइए, रसेदार बनाइए, किस तरह से आप बना सकते हैं जितना टेस्टी। क्योंकि आपको जो है जब दाल आप बना लेंगे तो हमारे स्टूडेंट ने जो कहा कि सर मेरा तो दाल में नहीं था, उनका दूसरे सेंटर में था, तो मैं बताता हूँ उनका भी। तो उन्होंने कहा कि सर दाल वालों को क्या हुआ कि दाल बनाने के बाद क्या करें, सफाई नहीं रख रहे, मतलब जो दाल बनता है तो उसका जो उबाल आता है तो यहाँ टोप वगैरह पे लग जाता है, कुकर पे लग जाता है, वो आप साफ सफाई नहीं कर रहे हैं, इसकी वजह से आपके मार्क्स कट रहे हैं दोस्तों। तो आप ये चीज़ें हमेशा फोकस कीजिए कि सजावट पे हमेशा ध्यान दीजिए। देख रहे हैं आजकल के कैसा समय है कि आज आप खाना टेस्टी हो ना हो लेकिन आपकी सजावट अच्छी हो तो आपका जो है पास कर दिया जा रहा है। यानी कि आप जो प्रेजेंट करते हैं, जो सामने से दिखाते हैं, वही चीज़ ज़्यादा आदमी को अट्रैक्ट करती है। भले ही आपका तो टेस्ट थोड़ा हल्का हो जाए चलेगा, लेकिन आपका जो है प्रेजेंटेशन है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। तो इसका लिए आप क्या कीजिएगा, दाल जो भी बना रहे हैं आप तो दाल दिया जाता है, खीर दिया जाता है, तो आप उसको क्या कीजिए सफाई के साथ बनाइए। सफाई मतलब आप बन जाता है तो उसके बाद एक दो मिनट का समय जो लेके आप पूरा साफ सफाई करके रख दीजिए। जब एग्जामिनर आपके पास आएगा, जब constable आपका जैसे चम्मच से लेकर आपका टेस्ट करेगा तो वो आपके एग्जाम किचन पे फोकस करता है। उसका पहला फोकस ये होता है, ये चलो ये तो उनका काम था, इसके लिए इनको मार्क्स मिलेंगे ही, क्योंकि इसके लिए ही तो इतनी दूर से यहाँ आए, लेकिन इन्होंने एक्स्ट्रा काम क्या किया, यानी कि इन्होंने अपना तो काम कर लिया, उसके बाद जो है सफाई भी कर दी, यानी लगे हाथों आपने दो काम कर दिया जो एग्जामिनर को काफ़ी भा जाता है। तो ये हमारे स्टूडेंट ने बताया सर ये चीज़ें जो जिन्होंने नहीं की थी काफ़ी लोगों को बाहर किया गया, और दो तीन स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने ये काम किया कि बनाने के बाद फटाफट जो है अपना किचन साफ कर दिए, तो सर ने उन्हें शाबाशी भी दी। तो ऐसा शाबाशी आपको भी मिले। शाबाशी का यहाँ पे अर्थ है तो यही हो गया दोस्तों कि आपका जो है सिलेक्शन होने की कगार पे आप चले जाते हैं, यानी कि एक राउंड आप आसानी से क्लियर कर लेते हैं। तो अब हम बात करते हैं दूसरी चीज़ की। दूसरी चीज़ आपको दी जा रही है खीर बनाने को। तो खीर में आपको पता है दोस्तों, सॉरी दोस्तों, मैं थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ गया था। तो दोस्तों खीर बनाने के लिए आपको क्या क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारे स्टूडेंट ने क्या कि खीर बनाया था, तो खीर में आपको क्या है, सबसे मेन चीज़ क्या है दोस्तों, आपको जो है एक कप जो है ना समझ लीजिए, गिलास समझ लीजिए, लेकिन कप दिया जाता है छोटा सा, एक कप जो है आपको दूध दिया जाएगा, चावल दिया जाएगा। खीर की आपको सामग्री ऑलरेडी पता होगी, बट मैं आपको सबसे बता रहा हूँ जनरली दोस्तों, आप ये मत सोचिए कि सर एकदम बेसिक बताते हैं। तो एक कप दूध एक चावल मिलेगा। तो ये है कि दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपको चालाकी करनी है कि जो चावल आपको मिलता है वो जानते हैं कि आपको पकने में समय लगता है, पंद्रह मिनट का समय है, टेस्टी होना चाहिए खीर, सूख गई तो भी आप ज़्यादा माइनस मार्किंग में चले जाएंगे और ज़्यादा अगर गीली हो गई तो भी आपको, तो आपको पता है खीर का जो है टेस्ट कैसा होता है, आपने ऑलरेडी खाया होगा, घर पे बनाए भी होंगे। तो वही जो है मिक्सचर में रखिएगा, दूध ज़्यादा जलना नहीं चाहिए, आपको एक ही कप दूध मिला गया तो वो चीज़ क्या है आपको बनाने को। तो जब आप खीर बनाते हैं तो सबसे पहले क्या कीजिए, चावल को अच्छी तरह से देख लीजिए, उसको अच्छी तरह से धो लीजिए, मैं तो कहता हूँ पानी में थोड़ा, ताकि वो फूल जाए। जब आप चावल साफ़ करते हैं तो उसको चूरने के बाद थोड़ा सा हाथ में लेके फूला दीजिए ताकि वो थोड़ा सा फूल जाए, जो पकने में आसानी होती है। और चावल अगर देखना है कि ज़्यादा बड़ा बड़ा है तो आप उसको चावल को थोड़ा तोड़ लीजिए, यानी कूट लीजिए अपने हाथों से, या फिर कुछ सामान वगैरह दिया रहेगा, वैसे हाथों से सॉरी नहीं कूटना है आपको, बेलन वगैरह कुछ ना कुछ तो रखा रहता है वहाँ पे, तो आप उसे थोड़ा कूट लीजिए ताकि ये क्या होगा कि आपके चावल जो है टूट जाएंगे, टूट जाएंगे तो आसानी से पकेंगे, छोटे हो जाएंगे। अगर खड़े खड़े बासमती टाइप होंगे लंबे लंबे चावल तो आपको पता है थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा। तो ये चीज़ें आपको फोकस करनी, स्मार्ट वर्क करना है, जो हमारे स्टूडेंट ने किया कि सर उन्होंने चावल को अच्छी तरह से पहले धोया, धोने के बाद थोड़ा उसको फुला लिया, उसके बाद थोड़ा उसको कूटने की कोशिश किया और थोड़ा वो बारीक भी हो गया। तो ये चीज़ आपको भी करनी है, अच्छी तरह से इसको मसलिए, थोड़ा प्रेशर कीजिए उसके ऊपर, कोई सामान से ऐसा ठोकिए ताकि एग्जामिनर को भी लगे ना कि आप कुछ ज़्यादा कूट रहे हैं, नहीं तो उसके लिए भी आपको माइनस मार्किंग मिल सकती है। इसलिए होशियारी से कीजिएगा जो भी काम आप करते हैं। तो ये हो गई चीज़ें आपकी क्लियर। उसके बाद खीर बनाते समय क्या हो रहा है कि काफ़ी स्टूडेंट ये कह रहे हैं कि एक्साइटमेंट है, नहीं हमारा खीर दस मिनट में बन के रेडी हो गया, हम सर को दे देते हैं, हम बहुत खुश हो जाएंगे सर। तो ऐसी गलती आप मत करना बिल्कुल भी। दोस्तों आपके पास पंद्रह मिनट का समय था, पंद्रह मिनट पूरा समय लीजिए, वो आपके लिए दिया गया है, तो वो सोच समझ के दिया जाता है कि पंद्रह मिनट में ही खीर बनेगी, आप पाँच मिनट में दस मिनट में खीर नहीं बना सकते, इसके लिए वो पंद्रह मिनट आपको दिया गया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा एक्साइटमेंट में आप दस मिनट बारह मिनट में खीर मत बना दीजिएगा, आराम से टेक your time, अच्छी तरीके से बनाइए, पका के बनाइए, टेस्टी होना चाहिए। खीर बनाना आसान है, रेसिपी सभी को पता है, गूगल से पढ़ लीजिए, इंटरनेट से देख लीजिए, वीडियो देख लीजिए, लेकिन आप भी पता है कि आप खुद जब वही चीज़ बनाते हैं घर पे तो फ़र्क आ जाता है, यानी कि टेस्ट में फ़र्क आ जाता है। तो ये चीज़ें कैसे होती हैं, क्योंकि आपने तो सब देखते हो जो है रेसिपी कॉपी की, फिर आपके टेस्ट में फ़र्क क्यों आता है, क्योंकि वो चीज़ आती है आपके एक्सपीरियंस से, आपके अनुभव से आती है। तो यही चाहिए दोस्तों कि आप घर से सीखिए या फिर यूट्यूब से सीखिए, जहाँ से भी आप ले सकते हैं सीखने के लिए जानकारी इकट्ठा कीजिए, सीखिए और उसको प्रैक्टिस कीजिए। दाल, खीर, रोटी, आटा सानना, ये सब चीज़ें आपको अच्छी तरह से आना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो हम यही बताना चाहते थे कि अब दाल और खीर पे भी फोकस करना है आपको। ये दो नई रेसिपी जुड़ चुकी हैं आपके ट्रेड टेस्ट में वाटर कैरियर वालों। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा, वीडियो के नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। साथ ही दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक कर दिए ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेट मिले कि हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आपको उससे कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं। और दोस्तों अगर Smart News चैनल में पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ।